तो राजस्थान में हालांकि कोई आश्चर्यजनक कोई बात है नहीं, लेकिन राजस्थान में भी ऐसा है कि हमेशा सरकार पलटती है, लेकिन इस बार उम्मीद नहीं थी गहलोत सरकार को, लेकिन bjp ने काफी अच्छा काम करके दिखाया है। और अनएक्सपेक्टेड छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में 55 सीटों पर आगे चल रहे हैं, 32 पर Congress, यानी कि पॉसिबल है कि छत्तीसगढ़ में सरकार bjp की बन जाएगी। तो यह bjp का आखिर लहर कहां से आई, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा, क्योंकि एमपी में समझ में आता है कि लाडली बहना योजना ने काफी कमाल किया है, बट छत्तीसगढ़ में ऐसा क्या किया कि bjp की तरफ बच-, लोगों का रुझान आया है। लोगों के कई सारे, अ, अच्छा, मैं तो bjp की जीत की जगह पर Congress की हार की वजह जानना चाहता हूं। आप कमेंट बॉक्स में यह बताएं कि राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में Congress के हार की वजह क्या है। चूंकि मोदी फैक्टर था नहीं, मोदी सेंट्रल में है, यहां पर bjp तब भी दोनों तीनों राज्यों में आ जाना, तो ये जो जितना प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा था, कई कई सारे तरीके के मीम्स बनाए जा रहे थे, क्या वो फर्जी या फे-, मतलब फालतू के थे? जनता की कोई भावना उसमें जुड़ी नहीं थी? तो कमेंट बॉक्स बताएं, क्योंकि राजस्थान में काफी अच्छा किया है bjp ने और क्या रीजन रहा है कि Congress की हार का, इस पर आपको समीक्षा करनी पड़ेगी। जय हिंद, जय भारत। चैनल पर बने रहें आगे के अपडेट के लिए।